हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। ट्वेल्थ क्लास में आप बोर्ड एग्जाम 2024 की तैयारी कर रहे हैं, तो अब आप लोगों के लिए निरंतर मेहनत कर रहा हूं और इसके पहले भी जो भी महत्वपूर्ण वीडियोज मैंने प्रोवाइड किया है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 2024 का एक प्लेलिस्ट बना है, जाकर के वहां पर आप और वीडियो देख सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं बच्चों। आज हिंदी के हम पिछले 4 से 5 साल में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उनका सोल्यूशन देने वाले हैं। आप लोगों से बस एक ही चीज गुजारिश है कि बच्चों आप लोग एक काम किया करो भाई साहब कि प्लीज इसके पहले हमने जो भी वीडियोस देते हैं उसे लिख ले, लिख लो और ये जो प्रश्न होते हैं इसे आप लिख लो, ठीक है। हम कोशिश यही करते हैं कि आप लोगों को भटकना ना पड़े, आप पुराने पेपर इधर उधर कहाँ ढूंढोगे, बस आप इनको सोल्यूशन में जो देता हूं इनको करते चलें, डेफिनेट आपके अच्छे अंक आएंगे। चलिए पहला प्रश्न देखिए, मुद्रित माध्यमों में लेखन के लिए ध्यान देने योग्य प्रमुख बातें कौन सी है? कहने का मतलब जो भी चीज लिखा जाता है, लिखने के लिए किस प्रकार से हमें किन बातों को ध्यान में रखना चाहिए। जैसे आप किसी कविता को लिख रहे हैं या कोई कहानी, नाटक, एकांकी कुछ भी लिख रहे हैं या समाचार पत्र लिख रहे हैं, तो फिर आपको किन किन बातों को ध्यान में रखना चाहिए। पहला तो ये है बच्चों कि जो भी आप लिखो उस एकदम शुद्धता होना चाहिए, जैसे बर्तनी की शुद्धता, भाषा की शुद्धता, व्याकरण की शुद्धता, शैली की शुद्धता होना चाहिए। और किसी भी चीज को लिखते समय आपको एक निश्चित समय सीमा निर्धारित करना है कि ये जो हमारी कविता है इतने समय में कंप्लीट हो जाएगी, ये अनुशासनपूर्ण होगी। तो ये आपका मुख्य बिंदु है। कुल मिलाकर के देखिए, हिंदी के कुछ ऐसे प्रश्न होते हैं जो कि आप अपने दैनिक जीवन से रिलेट करके उसको लिख पाएंगे। अब इसको मान लीजिए मेरे को यदि कोई प्रश्न दे देता तो मैं यदि इसका उत्तर ना भी पढ़ा होता तो भी लिख सकता था कि भाई किसी चीज को लिखने के लिए उसमें एकदम शुद्ध भाषा का प्रयोग होना चाहिए, व्याकरण शैली का भी शुद्ध प्रयोग होना चाहिए, एक समय सीमा हो तथा अनुशासन का पालन हो, तारतम्यता बनाए रखें, है ना। कहने का मतलब जैसे कोई आप कहानी ही पढ़ रहे हो तो शुरू में पढ़ा आपने, बीच में स्टोरी ही समझ में नहीं आ रहा, भाई ये कहना क्या चाह रहा है, किस चीज के बारे में। जैसे किसी लेखक के बारे में आप लिख रहे हो, पहले उसके जन्म के बारे में लिखो कि कैसे जन्म हुआ, फिर उनका पढ़ाई का जीवन कैसा रहा, फिर वो जब स्ट्रगल कर रहे थे अपने परिवार को चलाने के लिए, शादी विवाह कहाँ हुआ, है ना, इसके बाद उनके जीवन में क्या-क्या परेशानियां आई इस स्थिति में, बाद में उनका निष्कर्ष भाई कि लास्ट में हुआ क्या, तो ये उनका एक निश्चित तारतम्यता कहलाती है। तो इसी प्रकार से आप देखिए लेखक, सॉरी लेखन में भाषा, वर्तनी, व्याकरण, शैली पर ध्यान जरूरी है। समय सीमा आवंटित जगह के अनुशासन का पालन करना हर हाल में जरूरी है। लेखन में सहज प्रवाह के लिए तारतम्यता बनाए रखना जरूरी है। मतलब कोई चीज लिख रहे हो तो उसकी कड़ी ना टूटने पाए। जब आप लिख पा रहे हो तो यदि आप स्टार्टिंग किए, ऐसा नहीं कि अंतिम की कहानी पहले उन्होंने बता दिया कि भैया, अ, उनका जन्म, मान लीजिए जन्म की बात छोड़िए, उनकी पढ़ाई यहां हुई, इसके बाद जन्म बताए, ठीक है, या कि मान लीजिए उनके जीवन में इतना कष्ट हुआ फिर बता दिए उनकी शादी यहां हुई, ऐसा नहीं है, एकदम तारतम्यता होनी चाहिए। ये चीजें हैं। मैं आपको जो बता रहा हूं बच्चों इसको रिलेट करके समझा रहा हूं ताकि आप लोग एकदम माइंड में छाप लो, रटना ना पड़े। ओके, चलिए अब सारे प्रश्न महत्वपूर्ण हैं। विशेष लेखन से क्या आशय है? विशेष लेखन मतलब आप तो रेत, मतलब डेली के डेली लिख रहे हो, हर दिन लिख रहे हो, कुछ ना कुछ आप देखे, कहीं भी घटना हुआ, कुछ भी हुआ लिख दिए। लेकिन जब किसी स्पेशल कंडीशन पर, एक मतलब विशेष घटना पर आप लिख रहे हो तो आपका हो जाता है विशेष लेखन। देखो, सामान्य लेखन से हटकर जब किसी विशेष विषय पर लिखा जाता है तो उसे विशेष लेखन कहते हैं। जैसे नहीं बोलते कि हम डेली काम करते हैं, लेकिन जब एक दिन आपका महत्वपूर्ण क्वेश्चन तैयार हो जाता है तो आज, आज बोलोगे कि आज हमारी विशेष पढ़ाई हुई, कि हमने जो नहीं सीख पाया चार महीने से, आज वो चीज हमने सीख लिया, तो आपका विशेष पढ़ाई हो जाता है। ऐसे ही आप हर दिन लिखते हो, लेखक हर दिन लिखता है कुछ ना कुछ, लेकिन जब किसी विशेष घटना पर, विशेष विषय पर लिख देता है तो विशेष लेखन कहलाता है। पत्रकारिता की भाषा में इसे बीट लेखन भी कहते हैं। जैसे खेल, फिल्म, विज्ञान, व्यापार आदि विशेष क्षेत्रों में संबंधित लेखन विशेष लेखन के अंतर्गत आता है। ठीक, चलिए अगला प्रश्न देखिए बच्चों, भ्रांतिमान अलंकार की परिभाषा एवं उदाहरण। भ्रांतिमान अलंकार किसे कहते हैं? जहां किसी वस्तु को देखकर भ्रम पैदा हो जाए, भ्रम हो, ठीक है, जैसे जान श्याम घनश्याम को नाच उठे बनमोर, है ना, चंद्र के भरम होत है मोद है कुमोदनी को, ये उदाहरण है। चाहत चकोर सूर और द्रग छोर करी चकवा की छाती तजी धीर धसकती है। तो कोई भी एग्जाम्पल्स आप तैयार कर सकते हो। मतलब ऐसा अलंकार या ऐसा काव्य वस्तु जिस पर हम यदि देखते हैं तो काफी समानता होता है और भ्रम होता है, हम उस भ्रम को दूर नहीं कर पाते, ठीक है, तो वहां पर भ्रांतिमान या भ्रम पूर्वक अलंकार होता है। यदि इसको अच्छे से समझना है तो पहला एग्जाम्पल आपको तैयार कर लेना चाहिए, जान श्याम घन श्याम को। देखो ना, घन श्याम को मतलब बादल को श्याम समझ करके नाच उठे बन मोर, बन के जो मोर है वो नाचने लगते हैं। एक एग्जाम्पल ही काफी रहता है, एग्जाम में एक एग्जाम्पल काफी है, जरूरी नहीं कि सभी के सभी एग्जाम्पल्स आप लिखो। चलिए अगला प्रश्न देखिए भाई साहब, ऐसे प्रश्न पूछ लिए जाते हैं, तुम कल आओगे, प्रश्नवाचक बनाना है, तो क्या तुम कल आओगे। फिर अगला, हिंदी का प्रश्न पत्र बहुत सरल है, इसका भी प्रश्नवाचक ही बनाना है, तो क्या हिंदी का प्रश्न पत्र बहुत सरल है, क्या शब्द जोड़ दिए तो ये प्रश्नवाचक बन जाता है। अगला प्रश्न आज का बच्चों, प्रगतिवादी युग की दो विशेषताएं। प्रगतिवादी युग, अब देखिए अक्सर बच्चों को क्या करना पड़ता है कि ये जो आपका प्रगतिवाद है, है ना, नई कविता है, प्रयोगवाद है, है ना, द्विवेदी युग है, इनके आप विशेषताओं को बहुत ज्यादा मात्रा में रटते हो भाई साहब, ऐसा नहीं है।
यदि इसका पॉइंट तैयार है और सभी की विशेषताएं दो नंबर से ज्यादा कभी पूछा नहीं जाता, दो या तीन, तो भाई दो या तीन विशेषता भी तैयार करना है। जैसे पहला आपका रूढ़िवाद का विरोध। रूढ़िवाद का मतलब क्या होता है? आज भी आप लोग, जैसे मैं गांव में रहता हूं, गांव में ऐसा होता है कि यदि बिल्ली सामने से गुजर जाए तो लोग बोलते हैं कि भाई दिन अशुभ हो गया है, थोड़ा रुक जाओ, कुछ घटना घटित हो सकता है। दूसरी चीज बोलते हैं उत्तर मंगल काल विरोधा, उत्तर दिशा पे मंगलवार को नहीं जाया जाता। ये रूढ़िवाद है, मैं अभी आपको समझा रहा हूं। आप मानते हैं नहीं मानते, इससे मेरे कोई लेना देना नहीं है। मैं अपने या आपके निजी कारणों पर नहीं जाता हूं, लेकिन बताता हूं। जैसे आप लोगों को बोल दिया जाता है कि आज बृहस्पति है, इस दिशा में मत जाना, लेकिन यदि किसी को मेडिकल की जरूरत पड़ जाए तो जाता ही है, है ना। आपको अच्छा अचानक बुखार आ जाए, उत्तर दिशा पे ही मेडिकल है तो आप जाओगे ही जाओगे। तो ये रूढ़िवाद का कटाक्ष भी मैं बता रहा हूं कि अचानक मान लीजिए कहीं आपको मान लीजिए तबीयत खराब हो तो जाना ही उस दिशा में, तो ये रूढ़िवाद है। अब कौन मानता है कौन नहीं मानता वो उसकी अपनी निजी प्रॉब्लम है, समझ रहे हैं ना। तो रूढ़िवाद का विरोध किया गया था प्रगतिवाद में, ठीक है। जैसे प्रगतिवाद रूढ़िवाद का कट्टर विरोधी है, साथ ही भागवाद, भाग पर होगा। जैसे आप मेहनत नहीं करोगे, बोलोगे भाग में हमारा होगा तो 95 आ जाएगा, ऐसा कभी हो सकता है? ये रूढ़िवाद है। भगवान की पूजा अर्चना करने पर यदि परसेंटेज बन जाए, भगवान की पूजा अर्चना करने के लिए केवल शांति भाव के लिए किया जाता है कि हमारे अंदर जो क्लेश है, द्वेष है, वो दूर हो जाए और श्रद्धा शांति हो। भगवान आपके कॉपी लिखने नहीं आएंगे, ना तो भोजन खिलाने आएंगे, ये आपकी कर्म से होता है। तो कहीं ना कहीं ये रूढ़िवाद है एक प्रकार से। जो लोग अंधविश्वास नहीं बोलते हैं, आज भी अंधविश्वास फैला हुआ है और रियलिटी यही है। 80% लोग गांव में जो है अंधविश्वासी होते हैं, जो पढ़े लिखे होते हैं थोड़ा कम अंधविश्वासी होते हैं। भगवान पर आस्था सब रखते हैं, हम भी आस्था रखते हैं, लेकिन भगवान पर आस्था रखते हैं क्योंकि हमारे मन को शांति मिल सके। कहीं ना कहीं जो हमें बनाया है वो भगवान तो है, लेकिन ऐसा भी नहीं कि हम कर्म करना ही भूल जाएं, हम पढ़ना ही भूल जाएं, तो फिर वो रूढ़वादी कहला जाता है, ठीक है। ऐसे ही खूनी क्रांति पर विश्वास, साम्यवादी व्यवस्था की प्रतिष्ठा एवं शोषण के अंत के लिए प्रगतिवादी कभी खूनी क्रांति का आह्वान करते हैं। उन्हें समझ-, समझौते या हृदय परिवर्तन की नीति पर विश्वास नहीं है। कहने का मतलब क्या है कि किसी भी चीज को उबाल दे देना, किसी भी घटना में ऐसा ओझ भर देना कि किसी भी चीज को लेकर के वो तैयार हो जाए, नहीं हम ऐसा कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि हृदय को समझा लो, हृदय परिवर्तन कर लो, आपके गल में एक थप्पड़ मार दिया कोई और आप हृदय परिवर्तन कर लो, नहीं, जैसा को तैसा करना चाहिए। व्यक्तिवाद के विरुद्ध, अगला नंबर था व्यक्तिवाद के विरुद्ध विद्रोह। मतलब किसी भी लेखन में अपने निजी कारणों को आप नहीं बताओगे कि लेखन चल, करने चले आप खुद का सुख दुख शेयर करने लग जाओ, इन चीजों पर उन्होंने बिल्कुल विरोध किया था, ठीक है। व्यक्तिवाद के विरुद्ध विद्रोह का मतलब यही है कि प्रगतिवाद और छायावाद जो व्यक्तिवादिता के विरुद्ध जो है विद्रोह है। कहने का मतलब प्रगतिवाद के जो भी कवि थे वो निजी व्यक्तिगत सुख दुख या जो भी अपने निजी जीवन की घटनाएं उन पर वर्णन नहीं करते, चित्रण नहीं करते, ठीक है, बल्कि वो समाज के प्रति, समाज में क्या कमियां हैं, समाज की कमियों को कैसे दूर की जा सकती, उन चीजों का लेखन करते थे। चलिए अगला देखिए बच्चों, प्रयोगवादी युग की दो विशेषताएं हैं, प्रगतिवाद का था, प्रयोगवाद का। घोर अहंनिष्ठ व्यक्तिवाद। प्रयोगवादी कविता के लेखन अपने अहंनिष्ठ व्यक्तिवाद की अभिव्यंजना करते हैं। अहंनिष्ठ मतलब स्वयं का अभिमान, स्वयं का घमंड, मतलब जितने भी कवि है ना लगभग लगभग स्वयं के बारे में। अभी जो प्रग-, प्रगतिवाद था वो प्रगति के लिए, देखो ना भाई प्रगतिवाद का शब्द समझो, प्रगति करने के लिए, समाज के उत्थान के लिए, लेकिन वहीं पे प्रयोगवादी वो खुद पर प्रयोग कर रहे हैं, इसलिए घोर अहंनिष्ठ व्यक्तिवाद। व्यक्तिवाद मतलब व्यक्तियों के प्रति अपने आप में जो घमंड है उस चीज को वहां पे लक्षण हमको दिखाई देता है, ठीक है। सामाजिक जीवन के साथ वो सामंजस्य नहीं रखते। बताए ना कि प्रगतिवाद का शब्द है कि प्रगति करना, समाज के विकास को बढ़ावा देना, लेकिन प्रयोगवाद खुद के जीवन का प्रयोग करके, इसलिए भाई साहब आत्मविज्ञापन ही अधिक करते हैं, अपने जीवन का ही वर्णन अधिक करते हैं, प्र-, प्रचार प्रसार करते हैं, इसलिए यहां पर आत्मविज्ञापन कहा गया है। इसके बाद अगला नंबर है अति बौद्धिकता। बौद्धिकता का मतलब यदि उनके आप लेखन को पढ़ोगे तो दिमाग ज्यादा लगाओगे, आपका दिमाग तेज दौड़ेगा। एक सिंचित, मतलब एक प्रकार से कहा जाए कि संचित, सिंचित नहीं कह सकते, संचित, संचित नहीं रहेगा आपका, मतलब एक सेंटर पॉइंट में आपका सेंट्रलाइज नहीं रहेगा माइंड, वो थोड़ा सा फैलेगा, यानी उस चीज पर आप सोचोगे, विचार करोगे। इसलिए इनकी जो रचनाएं होती है तो प्रयोगवाद है, मतलब प्रयोग करने लायक है तो खुद सोचोगे। जैसे मान लीजिए कोई व्यक्ति अपने जीवन के बारे में बता दिया, अब सोचोगे काश ऐसा ना होकर ऐसा होता तो क्या होता, क्योंकि समाज के सुधार की बात अलग है, लेकिन यहां पर खुद की ज्यादा प्रासंगिक वर्णन करता है। तो भाई साहब यहां पर बौद्धिक व्यायाम किया गया, मतलब आपके मस्तिष्क का ज्यादा व्यायाम होगा, आप ज्यादा सोचोगे। प्रग-, प्रयोगवादी कविता में बौद्धिक व्यायाम की उछल कूद ज्यादा है, अनुभूति और रागात्मकता की कमी है। प्रयोगवाद की कवि पाठक के हृदय को तरंगित नहीं करते, अपितु मस्तिष्क को दे-, कुदेरते हैं। कुदेरते हैं मतलब मस्तिष्क को तेजी गति से दौड़ाते हैं। अब इसको अपने भाषा में लिख सकते हो कि प्रयोगवादी कवियों के माध्यम से जो भी कविताएं या लेखन लिखी गई है उसमें बौद्धिक विकास के ऊपर जोर दिया गया है, यानी उन कविताओं को पढ़ने से या हम उन कविताओं को जब अच्छे से गहनता से अध्ययन करते हैं तो बौद्धिक विकास होता है, मस्तिष्क पर जोर पड़ता है। अगला नंबर देखिए, उपमानों की नवीनता। प्रयोगवादी कवियों ने उपमानों, रूपक तथा प्रतीकों के क्षेत्र में नए प्रयोग किए हैं, जैसे प्यार का बल्ब फ्यूज हो गया है, बिजली के स्टोव सी जो एकदम मूर्ख हो जाती है। उपमानों की नवीनता मतलब एक की तुलना दूसरों से की गई है, ज्यादातर तुलना की गई है भाई साहब। जैसे यहां पर देखो ना, प्यार का बल्ब फ्यूज हो गया है, ठीक है, तो यहां तो एक प्रकार से आरोप कर दिया गया है, तो यहां पर उपमानों की नवीनता है। ऐसे ही आप लोगों के लिए अगला प्रश्न है, द्विवेदी युगीन निबंधों की दो विशेषताएं।
मतलब द्विवेदी युग में जो भी निबंध लिखी गई हैं उनकी दो विशेषताएं, पहला देशभक्ति, मतलब जो भी निबंध है अपने देश के प्रति प्रेम, देश के प्रति निष्ठा, देश के प्रति सम्मान, इन चीजों पर वर्णन है। अंधविश्वास तथा रूढ़ियों का विरोध, अंधविश्वास रूढ़ियों के विरोध के बारे में मैंने पहले ही बताया कि अंधविश्वास का मतलब ये होता है कि भाई साहब काले निशान मत लगा के जाना, ये मान लीजिए ऐसा हो सकता है, ये हो सकता है, या कि मान लीजिए आप इस दिन को इस दिशा में मत जाना, या कि हमने वहां गया उसे देख लिया तो हमारा काम नहीं हुआ, ये अंधविश्वास होता है, रूढ़िवाद होता है। आज भी जैसे मैंने आपको बताया ही है कि अपने दैनिक जीवन में या आप गांव घर में जाएंगे ज्यादातर ये रूढ़िवादिता देखने को मिलेगी। अंधविश्वास ज्यादातर, मतलब जहां अशिक्षा है वहां अंधविश्वास और रूढ़िवादिता ज्यादा है। जो शिक्षित लोग हैं उन्हें ट्रेन में जाना है तो उन्हें किसी दिन की जरूरत नहीं पड़ती है। प्राकृतिक चित्रण, इस युग में कवियों ने प्रकृति के अत्यंत रमणीय चित्र खींचे हैं, प्रकृति का स्वतंत्र रूप से मनोहर चित्रण मिलता है। अब इनको आप अपने भाषा में भी लिख सकते हैं कि भाई द्विवेदी युगीन जो कवि है ना, उन्होंने प्राकृतिक घटनाओं पर विशेष बल दिया है, प्राकृतिक चीजों को अपने काव्य में उकेरा है। बस अपने भाषा में लिख सकते हो, दो तीन लाइन लिखना है। अब ऐसा भी मत लिखने लग जाना कि कहीं का कहीं लिख दो, ठीक है। तो ये आज के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न थे, आठ दस प्रश्न, और ऐसे प्रश्न मैं आपके लिए लाता रहूंगा, आप लोग तैयार करते रहें। यूट्यूब पे आप पहली बार आए हैं हमारे चैनल पे Shiv Coaching Classes पर, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें। टेलीग्राम का लिंक भी डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, एग्जाम टाइम पे हम हेल्प करते रहेंगे। फिलहाल आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।